नमास्कार दोस्तों दोस्तों अगर सुबह का नास्ता सवह से कर लिया जाए तो सारा दिन अच्छा से गुजरता है किसी भी कारेव करते हैं तो आप सवह धंग से कर पाते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हम अपके लिए एक ऐसी चनकरी लेकर आए हैं जिसके बारे में अगर आप रोजाना सुबह इसका सेवन करते हैं तो आपके सरीर के अंदर ना तो कमजोड़ी आती है और ना ही थकान आती है आखों का दर्द भी नई होता है अगर आप लेपटप पर या कहीं पर भी काम ज्यादा करते हूं आखों के द्वारा तो दुस्तों आपको रहत मिल अक्सर लोग मुबाइल पर लेपटप पर घंटो घंटो लगे रहते हैं इससे उनके आखों में दर्द होने लगता है और बहुत बार ठकान हो जाता है जिसके चलते सरद भी करने लगता है तो दोस्तों इस वीडियो में जितने भी चीज़ों को आप यहां पर देख रहे ह हैं यह सीज़े हमारे दिमाग को तेज करता है हमारे आखों की रौसनी को बढ़ाता है और हमारे सरीर के दर्द को भी कम करता है हमारे सरीर को कमजूर होने से बचाता है इसका सेवन करने से आपका सरीर हर एक तरह से मजबूत बलता है किसी भी करिव करते हैं तो आप उसमें परसेंट अपना दे सकते हैं तो यहां पर आप देख रहे हैं दोस्तों हम ले रखा ये बदाम और यहां पर ले रखा है मुंग फली के दाने और ये मुंग के दाने तो आपको इसे रात में भी हो देना है और अगली सुबह आपको बदाम को बाहर निकलनी है और छिलके को उ जब याँ अंकुरित हो जाए तो आप इसका 72 पहर बे कर ले आप चाहे तो इसमें चन्ने का भी प्रयोग कर सकते हैं चन्ना भी इसमें खाया जा सकता है इसे खाने से आपके सरीड के अंदर धकान नहीं आती है आप किसी भी कार्यों करते हैं 200% वहाँ पर दे सकते हैं तो दो ताकि आपको हमारी अने वली अगली वीडियो के जानकारिया मिलती रहे तो हम आप से जूड़ते हैं अगले वीडियो में ने टॉपिक असाथ तब तक के लिए आप समय का बहुत बहुत धन्यवाद नमसकार दोस्तों